हाई एब्रिवन मैं हूँ आर्ति शर्मा आज मैं आपको पाईराइट क्रिस्टल के बारे में बताऊंगी यह गोल्डन कलर का होता है इसे हम फूल्स गोल्ड भी कहते हैं इसको हम मनी और अबंडन्स का प्रिस्टल भी कहते हैं यह हमारे सोलर प्रैक्सिस चक्कर पर काम करता ह पाइरेट क्रिस्टल को हम तब यूज़ करते हैं कि जब हमारे नसीब में तो वो पैसे हैं पर हमें वो मिलते नहीं तब हमें इसका यूज़ करना चाहिए इसे आप अपने कैश बॉक्स में रखे जहां आप अपना पैसा रखते हैं इसे हम वालेट पे या बर्स में भी रख सकते हैं ये क्रिस्टल आपके बर्स की प्रोटेक्शन करता है अगर किसी को उखार हो जाए तो वो उतर ना रहा हो तो भी आप ये क्रिस्टल उसको दे सकते हैं इसे अपने पास रखने से उसका उखारखी को जाएगा ये आपका लग भी एन्हेंस करतेगा इसको आप अपने हाथों में पकड़ कर रखे कुछ दिर के लिए तब भी ये आपको बेनफिट देता है ये आपकी मनी को एट्रेक्ट करने वाली वाइब्रेशन को बढ़ा देगा ये आपको हर परकार की दकावट से बचाता है चाहे वो मेंटली हो या फिजिकली हो इसका प्रेसलिट डालने से ये आपको पल्यूशन से भी बचाता है ये आपके आस पास ऐसा गेरा बना देगा जिससे आपको पल्यूशन का कोई नुकसान नहीं होगा अगर कोई हाउस वाइफ है तो वो भी इसे अपने पास रख सकती है अगर इसे आप अपने लौकर में रखोगे तो वहाँ जो भी होगा ये उसे बढ़ाने लग जाएगा अगर वहाँ गोल्ड है तो ये गोल्ड में बरकत होगी अगर वहाँ मनी पड़ी है तो उसमें आपके बर्गत होनी शुरू हो जाएगी लॉककर में जो भी कुछ होगा उसमें क्रोध होनी शुरू हो जाएगी इस क्रिस्टल में डबल करने की शक्ति है चाहे वो मनी हो या गूल्ड हो, कुछ भी इसका मतलब ये नहीं है कि अगले दिन ही आपकी लॉटरी लग जाएगी ये धीरे धीरे धन को अकरशित करता है ये मनी को अट्रेक्ट करता है उतना ही जो आपकी किस्मत में है वो आपको मिल जाएगा क्रिस्टल आपके विजार भी पढ़ लेता है इसलिए इसको पहन कर कभी भी negative ना सोचे इसके बारे में ये मत सोचें कि पहन तो लिया है पता नहीं काम करेगा या नहीं करेगा अगर आप negative सोचेंगे तो ये 100% negative result देगा और अगर आप इसको पहन कर positive सोचेंगे तो ये 100% positive काम करेगा इसलिए इसको पहन कर हमेशा अच्छा अच्छा पॉस्टिव ही सोचें आज की वीडियो में बस इतना ही प्लीज मेरे चैनल को लाइक, शेर एड़ सब्सक्राइब जोड़ करें थैंक यू